Hi friends, welcome to my YouTube channel. जितने भी झारखंड के स्टूडेंट्स हैं, जेसी jssc jpsc का ख्वाब देखते हैं। जी हाँ, ख्वाब ही कहेंगे क्योंकि एग्ज़ाम ही होती नहीं है और ना ही नियुक्ति होती है। अभी jpsc का एक एग्ज़ाम है जिसके लिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं, बेस्ट ऑफ लक। अब यहाँ पे एक नया शिगुफा छोड़ा जा रहा है झारखंड सरकार के द्वारा कि जल्द बनेगी नियोजन और स्थानीय नीति। अब कब बनेगी, कब तक बनेगी, इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। कितनी बार बनाना पड़ेगा, कोई सोच नहीं है, कोई दूरदर्शिता नहीं है झारखंड में। एक बार नियोजन नीति बनी है, स्थानीयता नीति बनी है, तो उसमें बहुत सारी कमियां हैं, उसको फिर चेंज किया जाएगा, फिर कितनी बार चेंज करना पड़ेगा कोई अंदाज़ा नहीं है, कोई विश्वास नहीं है सरकार। और इधर कहा जा रहा है कि जातीय जनगणना के लिए प्रधानमंत्री मोदी से मिलेंगे। तो भैया जातीय जनगणना करने से क्या झारखंड में रोजगार मिल जाएगा? झारखंड में जो भी लोग हैं, झारखंडियों को हक मिले, स्थानीयता नीति अच्छी से बने 1932 के खतियान वाली। उसके बाद ना आरक्षण की ज़रूरत उतनी ज़्यादा पड़ेगी, हालांकि आरक्षण तो रहेगा ही, और ना ही जातीय जनगणना की। एक बार 1932 का खतियान वाला यहाँ पर स्थानीय बन जाए। और अगर अभी वो आरक्षण जिसको मिला है, इधर पिछड़ों के आरक्षण बढ़ाने की बात हो रही है, तो पिछड़ों का आरक्षण बढ़ता भी है तो क्या फ़ायदा जब तक कि यहाँ पर स्थानीयता नीति नहीं बनती है। दूसरे राज्यों के लोग यहाँ पर आके OBC का सर्टिफिकेट बनवा लेंगे तो फिर उनको तो घाटा ही है यहाँ के लोगों को। और जो नियोजन नीति, स्थानीयता नीति बनाने की बात की जा रही है, यहाँ vacancy ही नहीं निकल रही है तो फिर स्थानीयता नीति और नियोजन नीति बना करके क्या करें। यदि vacancy निकालना होता तो नियोजन नीति बनाना, स्थानीयता नीति बनाना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। वन वीक के अंदर जितने भी अफसर हैं, जितने भी नेता हैं और छात्रों का प्रतिनिधिमंडल मिल करके इसको तैयार किया जा सकता है, और कई बार तैयार भी हुआ है। और दूसरी बात यह है कि जो पहले से नियुक्ति के लिए, अ, सब कुछ हो चुका है, फाइनल रिजल्ट आना है, उनको भी नहीं किया जा रहा है। तो सरकार की मंशा ठीक नहीं है। और इधर एक अलग लॉलीपॉप दिया गया है कि आर-, निजी क्षेत्र में 75% बहाली किया जाएगा, अ, निजी झारखंड के लोगों का। तो निजी क्षेत्र में vacancy निकलेगी तब तो झारखंड के लोग उसमें अप्लाई करेंगे। vacancy कब निकलती है, कहाँ निकलती है, अपने, अपने जो कॉन्टैक्ट के लोग होते हैं उनको vacancy दे दी जाती है निजी क्षेत्र में यहाँ पे। और निजी क्षेत्र में तो उतनी vacancy हर साल निकलती नहीं है। तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं और नेताओं की जो चाल है उनको छात्रों को समझना पड़ेगा। S C, S T, OBC, general, E W S और बटने में और आरक्षण बढ़वाने में ये वो में रहेंगे, अ, छात्र। छात्रों की एक ही मांग हो कि जल्द जो भी नियम बनाना है जल्दी बनाएं और vacancy दें और पहले के एग्ज़ाम और रिजल्ट जो निकला है उसको क्लियर करें। बस इतनी ही मांग होना चाहिए। और ना ही हमें जातीय जनगणना में बंटना है, ना सरना धर्म कोड में बंटना है, ना ही आरक्षण में, और ना ही हमको मंदिर मस्जिद करना है। वहाँ पे इस विधानसभा में नमाज और बजरंगबली का मंदिर बने, ये सब चीज़ें। बजरंगबली तो हमारे दिलों में है और रहेंगे, उनका मंदिर बनेगा तब भी, ना बनेगा तब भी। और बात दूसरी है कि तुष्टिकरण जो कर रही है मुख्यमंत्री नमाज की वहाँ पे विधानसभा में, तो यहाँ पे नमाज के लिए तो मांग नहीं किया था यहाँ पे मुस्लिम के समुदाय के लोगों ने कि हमें नमाज पढ़ने दिया जाए विधानसभा में। विधानसभा दो तीन विधायक हैं मुस्लिम के, वो कहीं भी नमाज पढ़ लेंगे, रोड पर भी बैठ के नमाज पढ़ लेते हैं। यहाँ मांग कर रहे हैं रोटी की, नौकरी की, रोजगार की, उसको नहीं फुलफिल कर रहे हैं। आप नमाज कहाँ पढ़ेंगे, पूजा कहाँ करेंगे, उसको आप क्यों फुलफिल कर रहे हैं? ये सभी प्रश्न हैं। छात्रों को एकजुट होकर इसके लिए आंदोलन करना पड़ेगा। अब कह रहे हैं कि फिर से स्थानीयता नीति बनाएंगे, फिर से नियोजन नीति बनाएंगे, फिर से आरक्षण, सब कुछ तो बनाना ही है। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि नियम बना हुआ है। सरना धर्म कोड बनाना है, जातीय जनगणना करवाना है, पिछड़ा का आरक्षण बढ़ाना है, नियोजन नीति बनाना है, स्थानीयता नीति बनाना है, पचहत्तर परसेंट प्राइवेट में देना है। तो इतनी सारी चीज़ें होने में साल दो साल का वक्त लग जाएगा और vacancy नहीं आएगी और फिर से इनका चुनाव आ जाएगा और चुनाव के समय कुछ vacancy निकाल करके फंसा देंगे, फिर वोट लिया जाएगा।